मार्ती सुजुकी आज भी इंडिया की हाइस सेलिंग कार ब्रैंड है जिसका रीजन है इनका वाइड सर्विस नेटवर्क और काड़ी की रीसेल वेल्यू बागे बिल्ड क्वाल्टी का सच धीरे धीरे सभी लोग को समझ आ रहा है जैसे अब टाटा नेक्सान सडकों पर दिखने लगी है तो इस गाड़ी की रीसेल भी उसी तरह से मिल रहा है इसलिए सेव कार्स को लेना शुरू किया जाएगा तो रीसेल भी उसी इसाब से मिलनी शुरू हो जाएगी बात करी जाए बलेनों की तो पुरानी बलेनों ने सभी एक्सेंट में काफी बुरा पफॉर्म किया है और इस कार के एक्सेंट में बहानक हाल कई बार देखने को मिल चुके हैं नई बेलेनों में कुछ improvement बिल्ड क्वाल्टी को लेकर दिखाई दियें पर मारतिक इनकार्ज को आज तक crash test ना करवाना आज भी doubt create करता है। आज वापस बेलेनों को एक ऐसा ही एक्सेंट सामने है जहां गाड़ी पूरी तरक हतम हो गई है। एक्सेंट भूवनेश्वर से रिपोर्ट किया गया है जिसे कनक न्यूज ने भी शेयर किया था। पाकि बेलेनों की हालत एक बार फिर सामने हैं। आपका speed limit में चलना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये खुद की गलती से हुआ accident है। और ऐसे accident में हमारा पहला defense हमीशा controlled speed में drive करना होता है। लखी लिए कोई third party involved नहीं थी वरना उसको भी काफी भैंकर चोट आ सकती थी। आपका का सूचना इस accident के बारे में comments में जबता है। चलता हूँ मैं मिलूँगा आपसे चलती एक नए वीडियो के साथ। तिल अटाइन दूसमी साइन ओफ।